पूरी दुनिया में तेजी से कोरोना फैल रहा है जिसके लक्षे नाम तोर पर गले में दर्द खासी सर्दी जुखाम बुखार है लेकिन अब डुटेन के श्वत करताओं के मताबिक कुछ खाने पर स्वाद महसूस ना होना और किसी चीज की गंद का महसूस ना होना भी कोरो 1202 का कोविड-19 का टेस्ट हुआ जिनमें से करीबं 600 लोग पॉजिटिव पाए गए और 1123 लोग नेगिटिव जिनका कोरोना वायरस का टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आया था उनमें से 69% लोगों ने सूगने और स्वाद चकने में असमर्थता के शिकायत की जिससे ये स सामने आया कि आम सर्दी के साथ ही सांस लेने में तकलीफ जैसे कई लक्षनों के अलावा स्वाद और गंध का महसूस ना होना भी कुरोना वायरस का लक्षन हो सकता है वहीं विशेश सग्यू का कहना है कि बुखार और खासी अभी वायरस की वो संभावित महत्पुर लेकिन सूंगने और स्वाद चकनी की शमता खत्म होने को कुरोना का प्रमुक लक्षन मानना इसके लिए अभी प्रयाप्त सबूत नहीं है दिली से नवदो टाइम्स के लिए सुरस्टी की रिपोर्ट